Namaste Dosto, स्वागत है आपका एक और शानदार वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे आप अपना खुद का blog बना सकते हैं। Step By Step पूरी गाइड होगी, स्क्रीन रिकॉर्डिंग के साथ होगी। आप अपना blog बनाकर कैसे पैसे कमा सकते हैं, सारी चीज़ों के ऊपर जाएंगे, सारा कुछ बताऊंगा पूरा एकदम ए टू जेड blogging के बारे में। वीडियो लंबा हो सकता है, आप वीडियो पूरा देखना तभी आपको समझ में आएगा। कोई भी चीज़ आप मिस मत करना पूरे एंड तक। और बहुत ही ज़्यादा इसमें एफर्ट लगा है इस वीडियो को बनाने में और ये सिर्फ आप लोगों के लिए मैंने बनाया है। दोस्तों मैं खुद blogging करता हूँ 2016 से और फुल टाइम यूट्यूबर हूँ, पार्ट टाइम ब्लॉगर हूँ। तो थोड़े बहुत पैसे मैं blog से भी कमाता हूँ, थोड़े बहुत पैसे मैं यूट्यूब से कमाता हूँ। दोस्तों अगर बात करें मैंने अपना पहला डॉलर कैसे कमाया था और, और कब कमाया था, तो blogging मैंने शुरू करी थी 2016 में और अप्रैल 2016 में मेरा पहला पेमेंट आया था 126 डॉलर का, जो मुझे हमेशा याद रहेगा, लाइफ टाइम याद रहेगा। और उसके बाद से मेरी लाइफ बदल सी गई, क्योंकि मुझे एक भरोसा हो गया था कि हाँ यार ऑनलाइन पैसे कमा सकते हैं। तो अभी भी कुछ ऐसा टाइम बिगड़ा नहीं है, ऐसा कुछ टाइम चला नहीं गया है। आने वाले 10 सालों तक ये blogging काफ़ी बूम पे रहेगा। तो अगर आपने अभी तक अपना blog नहीं बनाया है तो इस वीडियो के बाद आप बिल्कुल अपना blog स्टार्ट कर लेना। अभी कैसा लॉकडाउन का टाइम चल रहा है तो काफ़ी सारे लोग घर से काम कर रहे हैं या फिर घर पे बैठे हुए हैं, तो उन लोगों के लिए बहुत सही मौका है एक blog शुरू करने का। और एक टाइम के बाद आपके लिए blog पैसे कमा कर देगा अगर आपने मेहनत करी तो। ठीक है, तो चलिए मैं ज़्यादा बातें नहीं करूंगा क्योंकि ऑलरेडी मैंने इसके ऊपर एक पूरा फुल वीडियो मैंने बनाया हुआ था blogging के बारे में। सिर्फ मैंने गाइडलाइंस दी थी कि कैसे आप बना सकते हैं, प्रैक्टिकली करके नहीं दिखाया था। तो इस वीडियो में मैं प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा। और अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो वो वीडियो भी देख लेना, ताकि आपको blogging अच्छे से समझ में आ जाएगा कि blogging एग्जैक्टली होता क्या है और इससे पैसे कैसे कमाते हैं। फिलहाल इस वीडियो में भी बीच-बीच में मैं कवर करूंगा, लेकिन उस वीडियो को देखने के बाद आपको एकदम सही से क्लियर हो जाएगा। अगर अभी की बात करें मैं blogging से कितना कमाता हूं, तो आपको स्क्रीन पे कुछ ऐसा स्क्रीनशॉट दिख जाएगा। तो लास्ट मंथ मेरी blogging से इतनी पेमेंट आई थी। तो चलिए अब blog बनाने के प्रोसेस को शुरू करते हैं। सबसे पहले तो आपका एक पॉजिटिव माइंडसेट होना चाहिए। किसी भी काम को करने से पहले हमारा एक पॉजिटिव माइंडसेट होना चाहिए कि नहीं यार मैं इस चीज़ को कर सकता हूँ और मैं डेफिनेटली करके रहूँगा और ये मेरे से होएगा। अब ये मत सोचो यार कि चलो ट्राई कर रहा हूँ, होएगा तो होएगा, नहीं तो कुछ और ट्राई करेंगे। ऐसे करोगे तो आप इधर उधर पैर रखते जाओगे, कुछ नहीं होने वाला है। आप जो चीज़ें सुन रहे हो, जो चीज़ें समझ रहे हो, अगर आपके दिल से आवाज़ आ रही है कि मुझे करना चाहिए तो उसमें अपना 100% लगा के उस चीज़ को करो, रिजल्ट ज़रूर आएगा।
जब मैंने शुरू करी थी blogging का तो इसी माइंडसेट के साथ शुरू किया था कि अगर इसने कर लिया, जिससे मैं इंस्पायर होकर मैंने blogging शुरू करी, तो मुझे लगा मैं भी कर सकता हूँ, क्योंकि मेरे अंदर भी कैपेबिलिटी है करने की, ठीक है। और एक और बात मैं बता दूं, कोई भी चीज़ इतना हार्ड नहीं होता कि सिर्फ इंटेलिजेंट लोग कर सकते हैं। कंसिस्टेंसी हर चीज़ को मात दे सकती है। तो कंसिस्टेंटली अगर आप एफर्ट्स डालते हैं तो ज़रूर रिजल्ट आपको मिलता है। blog शुरू करने से पहले आपके पास एक टॉपिक, आपके पास एक निश, एक सब्जेक्ट होना ज़रूरी है कि आप किस चीज़ के ऊपर आप blog करोगे, किस चीज़ के बारे में आप लिखोगे। इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी बात करके रखा हुआ है कि जिस भी फील्ड में आपका इंटरेस्ट है, जिस भी फील्ड में आपकी एक्सपर्टीज़ है, तो आप उसके ऊपर blog बना सकते हो। देखो, पैसे कमाने की बात आ रही है तो पैसे वही कमा सकते हैं जिनके अंदर कोई एक्सपर्टीज है, जो दूसरों की लाइफ में वैल्यू ऐड कर सकते हैं, चाहे जिस भी तरीके से। तो पैसे कमाने के लिए एक्सपर्टीज का होना, किसी ऐसे इंटरेस्ट का होना जो दूसरों के लाइफ में वैल्यू ऐड कर सकता है, तभी आप पैसे कमा सकते हैं। तो इसको मैं कुछ इस तरीके से बताना चाहूँगा कि जो भी आपका पैशन है, जो भी आपका इंटरेस्ट है, उसको एक बार लिस्ट करिए। फिर देखिए कि मार्केट में उसकी डिमांड कितनी है। अब डिमांड आपने देख लिया कि हो सकता है डिमांड इसकी ज़्यादा हो, कंपटीशन भी ज़्यादा होगा, तो वो तो बात की बात है, लेकिन डिमांड अगर ज़्यादा है तो आप उसमें आ सकते हो, आप उसमें काम कर सकते हो। अब इसके बाद देखते हैं प्रॉफिट। प्रॉफिट मतलब कि जो भी आपका इंटरेस्ट है, जो भी आपका पैशन है, उससे आप कितने तरीके से पैसे कमा सकते हो, क्या आप उसको आप कितने तरीकों से मोनेटाइज कर सकते हो, राइट। क्या वो मोनेटाइज करने लायक है, क्या एक प्रॉफिटेबल नीच है, तो ही जाके आप पैसे कमा सकते हो। तो ये तीन चीज़ों का एक इंटरसेक्शन कर लो तो आपको एक टॉपिक निकल के आ जाएगा। देखो, बहुत सारे पॉपुलर टॉपिक्स है, टॉपिक्स सिलेक्ट करना ही सबसे बड़ा थिंग है, सबसे बड़ी चीज़ है blogging में। अगर आप पहला blog स्टार्ट कर रहे हो, जाहिर सी बात है अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो पहला blog आप शुरू करना चाहते हो, तो आप उसके साथ जाओ जो आपकी एक्सपर्टीज है, जो आपका इंटरेस्ट है। अगर इंटरेस्ट नहीं रहेगा और आप जिस भी टॉपिक को सिलेक्ट करोगे, थोड़े दिनों के बाद उसमें फेल हो जाओगे, आप अब मन नहीं लगेगा, आप उसको छोड़ दोगे। और ज़्यादा करके लोग ऐसे ही होते हैं, blogging में आते हैं, जोश जोश में आते हैं, किसी का अर्निंग रिपोर्ट्स देख ली, किसी का ट्यूटोरियल देख के जोश में आ गए, blogging शुरू कर दी, होस्टिंग ले ली, डोमेन ले ली, पोस्ट लिखने के टाइम पे फेल हो जाते हैं। तो ये अपने को नहीं होना है। तो पहला स्टेप था पॉजिटिव माइंडसेट, दूसरा स्टेप है अपना नीश सेलेक्ट करना। अब उस टॉपिक के ऊपर आपको कीवर्ड्स निकालने, कीवर्ड्स सर्च करने कि कितने कीवर्ड्स इससे रिलेटेड, कितने टॉपिक्स में इससे रिलेटेड लिख सकता हूं। तो कम से कम अगर 30 टॉपिक आप निकाल पा रहे हो, 30 से 40 टॉपिक अगर आप उस जो भी निश आपने सेलेक्ट किया, जो भी आपने इंटरेस्ट सेलेक्ट किया, उससे रिलेटेड 30 से 40 अगर आप blog पोस्ट लिख सकते हो, आर्टिकल्स लिख सकते हो, तो उसको फाइनल कर दो। अगर आपको अभी भी नीश सेलेक्ट करने में, टॉपिक सेलेक्ट करने में दिक्कत आ रही है तो वीडियो के एंड तक बने रहना। मैं आपके लिए एक मैंने प्लान रेडी किया हुआ है, तो उसके लिए आपको वीडियो पे पूरा बने रहना है। तो अब इसके बाद आते हैं डोमेन खरीदना, डोमेन बाय करना। डोमेन खरीदने से पहले आप डोमेन नाम पहले सोच लीजिए कि आपको क्या, किस नाम से आप अपना blog बनाना चाहते हैं, किस नाम से अपना website बनाना चाहते हैं।
तो एग्जाम्पल के लिए मैंने जो मेरा डोमेन लिया था टेक युक्ति डॉट कॉम लिया था, तो टेक से रिलेटेड blog था तो मैंने टेक लगा लिया था। फिर मेरा पर्सनल blog मैंने शुरू किया Satish Kushwaha डॉट कॉम, तो मेरे ही नाम से मैंने बना लिया क्योंकि ये पर्सनल था। अब आते हैं डोमेन कैसे खरीदते हैं। डोमेन खरीदने का प्रोसेस मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो मैं डोमेन खरीदने के लिए गो डैडी का ही इस्तेमाल करूँगा। गो डैडी से ही डोमेन ज़्यादा मुझे मैं प्रीफर करता हूँ। तो गो डैडी में आप जो भी आपने नाम सोचा है आप उसको सर्च कीजिए, अगर वो अवेलेबल रहेगा तो आप उसको खरीद लीजिए। तो मैंने अपना नाम अपने Satish K videos जो चैनल है उसी के नाम से मैं बनाता हूँ। देखते हैं कि किसी ने ख़रीदा तो नहीं है। अरे बाप रे बाप, Satish K videos इतना एक लाख छियासठ हज़ार रुपये का मिल रहा है, ओ माय गॉड। चलो ठीक है, Satish K वीडियो डॉट कॉम है, Satish K videos dot in देखते हैं। डॉट इन अवेलेबल है वन फोर्टी नाइन रुपीज़ का, तो मैं इसको ऐड टू कार्ट करता हूँ, ठीक है। अब कंटिन्यू टू कार्ट करते हैं और यहाँ पर नीचे आते हैं। यहाँ पर कुछ चीज़ें ऐड करके रखती हैं, उनको हटा देना है, नो थैंक्स कर देना है, ठीक है। फिर कंटिन्यू टू कार्ट करना है। अब यहाँ पर जो आपका रीजन कंट्री तो इंडिया रहेगा। मैं, मैं भी वॉलेट से करता हूँ या यूपीआई से कर देता हूँ, यूपीआई से ज़्यादा इजी रहेगा मेरे लिए। यहाँ पर देख सकते हैं एक साल का डेढ़ सौ रुपया है और फिर अगले साल का छः सौ रुपया है। हर साल रिन्यूअल में छः सौ रुपये लगेंगे और ये ऑफ़र में वन फोर्टी नाइन में मिलता है, तो दो साल का ही ले लेते हैं, ठीक है। एक साल का लूँगा तो मेरे को डिस्काउंट नहीं मिलेगा। आप देख सकते हैं थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ का मिल रहा है, तो इससे अच्छा दो साल का ले लेते हैं। कंप्लीट करते हैं परचेस को। अब यहाँ पर पेमेंट करना होगा। ये मैं इन्फॉर्मेशन को मैं ब्लर कर दूंगा। अब यहाँ पर ओ टी पी मैं डाल देता हूँ। तो दोस्तों आप पर देख सकते हैं कि डोमेन हो चुका है, ऑर्डर हो चुका है। इसको छोड़ देते हैं, स्किप कर देते हैं और मैनेज डोमेन्स पे जाते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं Satish K videos dot in करके अपना डोमेन हो चुका है। अभी के लिए इसको छोड़ देते हैं यहीं पर। अब अगले स्टेप पर आते हैं। डोमेन तो अब हमने खरीद लिया, अब इसके बाद जो अगला स्टेप है वो है होस्टिंग का। अब होस्टिंग खरीदना है हमें। होस्टिंग के टाइम पे थोड़ा सा आपको सावधान होना जरूरी है, क्योंकि आप इसमें पैसे डालने जा रहे हो, आप इसमें इन्वेस्ट करने जा रहे हो। और मैं फ्री वाली blogging सजेस्ट नहीं करूंगा, क्योंकि फ्री वाली blogging में आप उतने एफर्ट्स के साथ काम नहीं करोगे। आप बोलोगे अरे फ्री में ही तो किया था, बस मेरी मेहनत ही तो जा रही है। लेकिन मैंने जैसा कि पहले ही बोला, पॉजिटिव माइंडसेट, मुझे करना है तो करना है। तो इसीलिए होस्टिंग के ऊपर आपको ज़रा सा भी संकोच नहीं होना चाहिए। आप होस्टिंग खरीदिए और ज़्यादा महंगी वाली होस्टिंग भी मत खरीदिए और ज़्यादा सस्ती वाली भी होस्टिंग ना खरीदिए और फ्री वाली होस्टिंग तो बिल्कुल मत लीजिएगा। तो होस्टिंग के लिए मैं आपको रिकमेंड करना चाहूँगा साइट ग्राउंड। साइट ग्राउंड के अलावा आप ए टू होस्टिंग पर भी जा सकते हैं। फिलहाल मैं जो होस्टिंग यूज़ करने जा रहा हूँ साइट ग्राउंड यूज़ करने जा रहा हूँ और आप देख सकते हैं कि साइट ग्राउंड पर कैसे होस्टिंग खरीदते हैं और कैसे अपने डोमेन को लिंक करते हैं, कैसे Wordpress को इंस्टॉल करते हैं। आइए देखते हैं। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से आप क्लिक करते ही आपके सामने ए स्क्रीन ओपन होके आएगी। साइट ग्राउंड का जो होम पेज है, यहाँ पर आप देख सकते हैं अलग-अलग टाइप के होस्टिंग यहाँ पर दिख सकते हैं, अलग-अलग टाइप के reliable web hosting, WordPress hosting, e commerce hosting, एंड क्लाउड होस्टिंग। फिलहाल अपन जो लोग स्टार्ट कर रहे हैं वो जाएंगे रिलायबल वेब होस्टिंग के साथ में, जो सबसे कम प्राइस का है इस साइट ग्राउंड का, जो ऑलमोस्ट फोर डॉलर पर मंथ का है। तो इस पर अपन एक website होस्ट कर सकते हैं, दस जी बी स्पेस है और दस हज़ार विजिटर्स हैंडल कर सकता है, ठीक है। और एस एस एल भी फ्री देता है, काफ़ी सारी चीज़ें हैं इसमें। अगर आपके पास और भी साइट्स आप चाहते हो, बाद में प्लान करना चाहते हो, तो आप इस ग्रो बिग के साथ जाओ। एक साइट के लिए हम जा रहे हैं, हम स्टार्ट कर रहे हैं, तो हम गेट प्लान पे क्लिक करते हैं स्टार्टअप के साथ में। यहाँ पर जैसे आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर आएगा कि please enter your domain, register a new domain. आप यहाँ से भी डोमेन रजिस्टर कर सकते हैं या फिर आपके पास डोमेन है तो जैसा कि मैंने आपके सामने गोडैडी पे डोमेन खरीदा, तो मैं यहाँ पर एंटर करूँगा Satish K videos dot in, ठीक है। अब प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपका ईमेल भर देना। अब गाइज यहाँ पर पेमेंट इन्फॉर्मेशन देते हैं। पेमेंट इन्फॉर्मेशन में आपको वीज़ा और मास्टर कार्ड ही एक्सेप्ट करेगा। यहाँ पर गोडैडी के जैसा यहाँ पे मल्टीपल ऑप्शन नहीं है, तो आपके पास मेक श्योर कि आपके पास वीज़ा या फिर मास्टर कार्ड में से कोई एक कार्ड हो, ठीक है। तो मैं मास्टर कार्ड का यूज़ करता हूँ। यहाँ पर आप कितने महीने के लिए ले रहे हैं, तो बारह महीने के लिए लेंगे। अगर ट्रायल आप करना चाहते हैं तो सिर्फ वन महीने का ले सकते हैं। तो बारह महीने का मैं लेता हूँ और नीचे आते हैं आई कन्फर्म, यहाँ पर अब मैं पे नाउ पर क्लिक करता हूँ। तो दोस्तों जैसे ही आप पेमेंट कर लेंगे उसके बाद आपके फ़ोन पे वेरिफिकेशन कोड जाएगा जो आपको वेरीफाई करना होगा। तो अब उसके बाद आपको अपने क्रेडिट कार्ड को वेरीफाई करना है। क्रेडिट कार्ड वेरिफिकेशन में आपको वो अमाउंट डालना है जिस अमाउंट के लिए आ, पे करना था वहाँ पे, जो हुआ था कुछ 47.40 डॉलर। तो यहाँ पर लिख देता हूँ 47.40 डॉलर, ठीक है। अब यहाँ पर नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो ठीक है। अब यहाँ पर प्रोसीड टू कस्टमर एरिया करना है। अब यहाँ पर लॉगिन कर लेना है जो भी आपने ईमेल आईडी और पासवर्ड डाला था। अब गाइस यहाँ पर जैसे ही आप लॉगिन करने के बाद आपके सामने ये पेज खुल के आएगा। यहाँ पर सेटअप साइट पे क्लिक करना है। बहुत ही ईजी है, आप भी कर सकते हो, थोड़ा भी टेक्निकल नॉलेज नहीं है फिर भी आप कर सकते हो। यहाँ पर start a new website, migrate नहीं करना है। ऑलरेडी अगर आपने कोई blog बनाया होता तो आप किसी और होस्टिंग पर होता तो उसको ट्रांसफ़र करने के लिए माइग्रेट website पर क्लिक करना होता, लेकिन हम नया website स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। स्टार्ट अ न्यू website, उसके बाद यहाँ पर Wordpress इंस्टॉल करेंगे, सेलेक्ट Wordpress. अब यहाँ पर Wordpress के लिए लॉगिन बोल रहे हैं, तो आप लॉगिन यहाँ पर अभी से आप चाहें तो बना सकते हैं। तो मैं अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल लेता हूँ, ये आपको याद रखना है, ठीक है। फिनिश करना है, दो मिनट का यहाँ पे वेट कर लेते हैं।
यहाँ पर दिखा रहा है कि यू आर ऑल सेट, ठीक है। तो your website with domain Satish K videos dot in has been created, check out our tips how to proceed to your manage your website. यहाँ पर, यहाँ पर देख सकते हैं दो डीएनएस आ रहे हैं, डोमेन नेम सर्वर इसको बोलते हैं। इसको कॉपी करना है, पहले वाले को पहले कॉपी करना है, फिर जाना है गोडैडी में जहाँ पे आपने डोमेन लिया था, तो आपका जो डोमेन रहेगा उस पर क्लिक करना है एंड फिर नीचे आना है, यहाँ पर लिखा है मैनेज डीएनएस, इस पर क्लिक करना है, ठीक है। फिर नीचे आइए, यहाँ पर नेम सर्वर में, नेम सर्वर यहाँ पर चेंज पे क्लिक करना है। उसके बाद enter my own name server advance, अब यहाँ पर लिखा है नेम सर्वर वन, यहाँ पर पेस्ट कर दीजिए। फिर जाइए वापस और ये सेकंड वाला कॉपी करिए और यहाँ पर पेस्ट कर दीजिए, ठीक है, सेव कर दीजिए। अब यह डोमेन नेम सर्वर रिफ्लेक्ट होने में थोड़ा सा टाइम लेगा, जब तक ये रिफ्लेक्ट नहीं हो जाता तब तक आपको अपना website ओपन नहीं करना है, ठीक है। यहाँ पर लिखा है you can immediately start managing your site by visiting your site tools. अब दोस्तों आप अपने blog के Wordpress में जाते हैं तो यहाँ पर अगर आप सतीश, जो भी मैंने डोमेन लिखा था उसके बाद अपने को जो भी डोमेन लिखते हैं उसके बाद लिखते हैं डब्ल्यू पी डैश एडमिन, आप देख सकते हैं, उस पर क्लिक करते हैं तो ये ओपन होके आ जाता है। अब यहाँ पर ये साइड ग्राउंड के साथ मैंने किया था तो ये साइड ग्राउंड के साथ में थोड़ा सा दिखा रहा है तो अच्छा ही है। एक बार यहाँ पर साइट विजिट करते हैं तो इंस्टॉल होने के बाद कुछ साइट आपका ऐसे आता है। अब इसके बाद क्या करना है, चलिए अब इसके बाद आते हैं अपने डैशबोर्ड पे। डैशबोर्ड को पहले एक नज़र देख लेते हैं, डैशबोर्ड में क्या-क्या चीज़ें हैं। यहाँ पर देख सकते हैं होम है, अपडेट्स है, पोस्ट है, media, pages, comments, appearance, plugins, users, tools, setting. अब इसके बाद जो सबसे पहला जो काम होना चाहिए वो होना चाहिए कि, अ, थीम का, ठीक है, थीम plugins का होना चाहिए। तो यहाँ पर मैं सर्च करूँगा, यहाँ पर ऐड न्यू पे क्लिक करिए। जनरेट प्रेस थीम काफ़ी सही है तो आप जनरेट प्रेस थीम के साथ जा सकते हैं, फ्री है जनरेट प्रेस। यहाँ पर इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे, एक्टिवेट करेंगे, ठीक है। अब ये थीम इंस्टॉल हो चुका है। इसके बाद आते हैं सेटिंग्स पे। सेटिंग्स में जो सबसे पहला काम करना है, यहाँ पर साइट टाइटल क्या डालना है, तो मैं साइट टाइटल डाल देता हूँ, अपना नाम डाल देता हूँ Satish K videos, ठीक है। अब ये मेरे बारे में blog है तो मैं डाल देता हूँ अपना यूट्यूबर ब्लॉगर इंजीनियर, ये मेरा एक टैगलाइन है तो मैं इसको डाल देता हूँ। आपका जो भी blog होगा आप उसके हिसाब से डाल दीजिएगा। इसको मैं सेव करता हूँ। अब इसमें आते हैं परमालिंक्स पे। परमालिंक्स पे ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पर जो आपका सेटिंग होना चाहिए पोस्ट नेम के साथ सेटिंग होना चाहिए। इसमें से कोई और रहेगा तो वो मज़ेदार नहीं होता है। पोस्ट नेम ज़्यादा सही होना चाहिए, पोस्ट नेम वाले पर क्लिक होना चाहिए। इसमें ऑलरेडी बाय डिफ़ॉल्ट सेट है, ठीक है। अब इसके बाद आते हैं plugins पे। देखो blog सेटअप में plugins का बहुत बड़ा रोल होता है, इसीलिए लोग Wordpress पे जाते हैं, इसीलिए लोग Wordpress रिकमेंड करते हैं कि यहाँ पर आप plugins इंस्टॉल कर सकते हैं। योस्ट प्लगइन आप सबसे पहले डालिए। योस्ट प्लगइन एसईओ के लिए होता है। आप जब भी आर्टिकल्स लिखते हो तो उसको एसईओ के साथ ऑप्टिमाइज करने के लिए योस्ट, योस्ट एसईओ काफ़ी सही प्लगइन है। और कभी भी आप कोई भी इमेज अपलोड करिए अपने साइट पे तो उसको कंप्रेस करके अपलोड करिए, तो कंप्रेस पीएनजी या फिर कंप्रेस जेपीजी website से वहाँ से आप कंप्रेस करके ही पब्लिश करिए जो भी आप इमेजेस लगा रहे हो। और भी जो जो plugins होंगे मैं उसका नाम मैं नीचे दे दूंगा, तो आप उन सभी plugins को इंस्टॉल कर लीजिए और अपने सुविधा के अनुसार जो भी plugins हैं आप धीरे-धीरे सीखने के बाद उसको इंस्टॉल करते रहिएगा। चलिए ये सारी चीज़ें हो गई। अब इसके बाद क्या करना है, इसके बाद आपको पेजेस बनाने, इसेंशियल पेजेस जिसको बोलते हैं, जिसमें आ जाता है अबाउट अस, कॉन्टैक्ट अस और टर्म्स एंड कंडीशंस, डिस्क्लेमर। ये सारे पेजेस बहुत ज़रूरी हैं जो सबसे पहले आपको करने हैं। तो उन सब पेजेस को आप यहाँ से जाके ऐड कर सकते हो। तो पेजेस पे क्लिक करना है और यहाँ पर ऐड न्यू करेंगे तो फिर जो भी पेजेस हैं यहाँ से आप बना सकते हैं। तो यहाँ पर पेज का टाइटल लिख देंगे अबाउट, और यहाँ पर आप साइट के बारे में, आपने क्यों साइट बनाया है, उन सब चीज़ों के बारे में, आपके साइट के पीछे क्या मकसद है, एडिटर के बारे में, टीम के बारे में, जो भी आपके साइट पे जितने लोग काम करेंगे, आप अकेले करेंगे तो आप अपना नाम अपने बारे में आप यहाँ पर शेयर कर सकते हैं और इसको पब्लिश पे क्लिक कर देना है, ठीक है। मैं इसको बाद में करूँगा। अब इसके बाद आते हैं blog पोस्ट के ऊपर। जो blog पोस्ट आपको कहाँ से लिखना है, यहाँ पर पोस्ट पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर पोस्ट पर ऐड न्यू क्लिक करना है। जो भी आपने कीवर्ड सोच रखे हैं, जो भी मैंने 30 से 40 बताए हैं, पहले आप उनको लिखना शुरू करिए। और एक दिन में अगर आप एक आर्टिकल लिख सकते हैं तो एक दिन में एक आर्टिकल लिखिए और लिखते जाइए। यहाँ पर जैसे कि जैसे आप ऐड न्यू करेंगे तो ऐड अ टाइटल सेम जैसा पेजेस के साथ था, तो यहाँ पर जो भी टाइटल होगा, तो यहाँ पर अगर Satish K videos जो भी मैंने अपना बनाया है, अब इस पे मैं अपने वीडियो से रिलेटेड ही, अपने यूट्यूब से रिलेटेड अपनी जर्नी के बारे में यहाँ पे बताऊंगा। तो जो भी रहेंगी कि जैसे मान लीजिए कि how to start a YouTube channel in 2020, हो सकता है मैं इसके ऊपर आर्टिकल लिखूं फ्यूचर में।
क्योंकि मैं यूट्यूबर हूँ तो मुझे पता है कि यूट्यूब के बारे में, तो ये जो साइट है इन्हीं सब चीज़ों के ऊपर होने वाला है। तो यहाँ टाइटल मैंने लिख दिया। फिर इस blog में अब फर्स्ट पैराग्राफ लिखेंगे कि इन दिस पोस्ट मैं क्या चीज़ें मैं करने जा रहा हूँ। तो धीरे धीरे करके आपको इस पर आर्टिकल लिखना है। आप blog पोस्ट कैसे लिखते हैं इसके बारे में आप गूगल पे सर्च करेंगे तो आपको बहुत सारे ट्यूटोरियल्स मिल जाएंगे कि blog पोस्ट, एक अच्छा blog पोस्ट कैसे लिखते हैं, ठीक है। तो आप इस चीज़ के, इस चीज़ को मैं कवर नहीं करने वाला हूँ, सिर्फ टेक्निकल जो भी चीज़ें हैं, कैसे सेटअप करना है, वो सारी चीज़ें मैं बस बता रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर बैक जाते हैं। एक और चीज़ आप देख सकते हैं यहाँ पर लिख के आ रहा है नॉट सिक्योर। क्यों लिख के आ रहा है? एसएसएल अभी इंस्टॉल नहीं हुआ, तो उसको भी अपन कर लेते हैं। तो आप यहाँ पर साइट ग्राउंड पे वापस जाएंगे और यहाँ पर देखेंगे सिक्योरिटी में देखते हैं, यहाँ पर एसएसएल मैनेजर है, तो यहाँ पर इंस्टॉल करते हैं एसएसएल, ठीक है। यहाँ पर हो गया। इसके बाद गाइस यहाँ पर H T T P S enforce करके ऑप्शन आ रहा है, इस पे जाना है और यहाँ पर इसको इनेबल कर देना है, ठीक है। अब ये इनेबल हो गया। अब अपने साइट पर जाइए, अब उसको रिफ्रेश करिए, या फिर अब H T T P S Satish K videos dot in. अब गाइस देख सकते हैं यहाँ पर सिक्योर लिख के आएगा, कनेक्शन इज सिक्योर. तो एसएसएल भी बिल्कुल फ्री है इस साइट ग्राउंड होस्टिंग में। ऑलमोस्ट आजकल जितने भी होस्टिंग प्रोवाइडर्स हैं सब आपको फ्री में दे रहे हैं। और गाइस अगर मैं साइट ग्राउंड को अगर प्रमोट कर रहा हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि सिर्फ यही अच्छा है, मार्केट में और भी अच्छे हैं जिसके पहले, जिसके बारे में हमने ऑलरेडी बात करके रखी है। डिजिटल ओशियन है, डिजिटल ओशियन जो बिगिनर्स लोग हैं वो लोग मैनेज नहीं कर सकते, तो उसको मैनेज करने के लिए आप क्लाउड वेस्ट के थ्रू जा सकते हैं, क्लाउड वेस्ट डॉट कॉम। तो थोड़ा महंगा है वो, दस डॉलर पर मंथ आपको पड़ सकता है, जबकि ये कुछ फोर या फाइव डॉलर के आसपास ही है। इसका सपोर्ट भी काफ़ी अच्छा है, तो आप कभी भी बात कर सकते हो। और जो अच्छे अच्छे ब्लॉगर्स हैं, बड़े बड़े ब्लॉगर्स हैं, साइट ग्राउंड को ही रिकमेंड करते हैं। तो अब गाइस देखिए, पोस्ट आपने लिखने चालू कर दिया, अब इसके बाद क्या करना है, जो अगला स्टेप है वो है सोशल मीडिया पेजेस बनाना। जी हाँ, सोशल मीडिया पेजेस बनाओगे आप, वहाँ पर इसको जो भी आर्टिकल आप लिखोगे उसको शेयर करोगे, वहाँ पर भी आपको लोगों से इंटरेक्ट करना है ताकि आपकी जो साइट की, आपके blog की ब्रांड वैल्यू बन पाए। और सोशल मीडिया पर जब शेयर करते हैं, वहाँ से जब, वहाँ से जब ट्रैफिक आता है तो उसका भी एक अलग इंपॉर्टेंस होता है रैंकिंग में, ठीक है। तो आपको हर जगह पे फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर, लिंक्डइन, जो भी पॉसिबल सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है वहाँ पर आप बना सकते हैं। अब आते हैं, इसके बाद बात करते हैं मेन्यू कैटेगरी के बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पे अपीयरेंस में जाके आप यहाँ पर मेन्यू बना सकते हैं, ठीक है। मेन्यू क्या-क्या होना चाहिए, कैटेगरी क्या-क्या होना चाहिए, वो सारी चीज़ें आप बना सकते हैं। मेन्यू का नाम आप दे सकते हो मेन, और यहाँ पर क्रिएट कर सकते हो। मेन्यू बनाने से पहले मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ कि आर्टिकल लिखने के टाइम पे क्या-क्या चीज़ें होती हैं, क्या-क्या चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है, तो मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार। जैसा कि मैंने दिखाया था कि मैं एक पोस्ट में लिखूंगा how to start a YouTube channel, ठीक है।
ये टाइटल हो गया हमारा। ये साइड में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर कैटेगरीज का एक ऑप्शन आता है। तो अभी तक हमने कोई कैटेगरीज नहीं बनाई, तो यहाँ पर ऐड न्यू कैटेगरी कर सकते हैं और मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ यूट्यूब या फिर मेक Money Online करके एक मैं कैटेगरी बना देता हूँ, जहाँ पर मैं ऑनलाइन से रिलेटेड जो भी चीज़ें रहेंगी आ, पैसे कमाने के, वो मैं बताऊँगा, ठीक है। यहाँ पर ऐड न्यू कर दिया। ऐसे ही और भी कैटेगरीज यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। blogging, blogging हो गया, यूट्यूब टिप्स हो गया। आप अपने चैनल के, आप अपने blog के हिसाब से कैटेगरीज यहाँ पर बना सकते हैं। यहाँ पर मैं जो लिखूंगा, मैं how to start a YouTube channel के बारे में लिखूंगा, तो मेक Money Online पे मैंने क्लिक कर दिया। यहाँ पर टैक्स में आते हैं, अगर आप टैक्स चाहो तो डाल सकते हो। और टैक्स में बड़ा बड़ा नहीं लिखना है आपको, एक एक वर्ड डालना है। टैक्स का मतलब लेबल होता है, टैक्स डालते हैं ना तो उससे रिलेटेड जो भी आर्टिकल्स होते हैं वो रिलेटेड पोस्ट में शो करते हैं, इसलिए टैक्स डालते हैं। तो यहाँ पे टैक्स में डाल दूंगा YouTube make make money online, ठीक है। बस ये मैं दो टैग्स डाल दूंगा। फीचर्ड इमेज में आपको इमेज डालना होता है जो आप आर्टिकल के ऊपर या आर्टिकल के साइड में जाते हो कि शो करे, तो यहाँ पर फीचर्ड इमेज डालते हैं, ठीक है। यहाँ पर आते हैं योस्ट एसईओ में। यहाँ पर जो फोकस की फ्रेज है स्टार्ट अ यूट्यूब चैनल, जो हमारा टॉपिक होता है जिसके बारे में अपन लिख रहे हैं वो यहाँ पर डाल सकते हैं, या फिर सिर्फ यूट्यूब चैनल ही डाल सकता हूँ कीवर्ड, ठीक है। और यहाँ पर जो प्रीव्यू देख रहे हैं, गूगल प्रीव्यू, गूगल सर्च में कुछ ऐसा दिखाएगा, तो आप इसको और अपीलिंग बना सकते हैं और कैची बना सकते हैं। इस पे एडिट स्निपेट पे जाके आप चाहें तो आप अपना कुछ टाइटल लिख सकते हैं, ठीक है। ऐसा करके आप लिख सकते हो। और यहाँ पर जो मेटा दिख रहा है यहाँ पर, और ये स्लग, स्लग क्या है, जो आपका परमालिंक होता है ना, वही स्लग होता है। तो यहाँ पर मैं लिख दूंगा यही जो, जो कीवर्ड था ना यहाँ पर, स्टार्ट अ यूट्यूब चैनल, इसी को कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पर पेस्ट कर देना है, ठीक है। तो ये देख सकते हैं यहाँ पर आपका परमालिंक ऐड हो गया, ठीक है। तो ये एसईओ के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी अच्छा होता है। अब यहाँ पर मेटा डिस्क्रिप्शन में क्या लिखना है, वो चीज़ें लिखनी है जो लोगों को यहाँ पर दिखेंगी गूगल में, तो लोगों को दिखेंगी, लोग क्लिक करेंगे तभी जब उनको लगेगा कि हाँ यार इसमें कुछ वैल्यू है। तो आपको जो भी यहाँ पर लिखना है मेटा डिस्क्रिप्शन में ध्यान रहे कि ऐसा लिखो कि लोगों को कैसी लगे और लोग पूरा आर्टिकल पढ़ने के लिए क्लिक करें जब भी ये सर्च में अपीयर हो। तो यहाँ पर आप, आपको उस तरीके से लिखना है मेटा डिस्क्रिप्शन में। अगर आप नहीं लिखते हैं तो गूगल ऑटोमेटिक क्रॉल करता है और आपके आर्टिकल, आपके आर्टिकल्स में से कुछ पैराग्राफ को उठा के वहां पर रख देता है अपने हिसाब से, अगर आप नहीं लिखते हो तो, ठीक है। अब इसको पब्लिश कर सकते हैं या फिर इसको आप सेव कर सकते हैं। अब दोस्तों अब आते हैं मेन्यू बनाने पे। अब जो भी कैटेगरीज हमने बनाई थी उसको मेन्यू में अपन कैसे ऐड करेंगे वो मैं आपको दिखाता हूँ। मेन्यूज पे जाते हैं अपन, ठीक है, यहाँ पर देखेंगे ऐड मेन्यू आइटम्स में आप पेज भी कोई डाल सकते हैं, कोई अगर आपका पेज है आप उसको मेन्यू में डालना चाहते हो वो भी डाल सकते हैं। पोस्ट है, कोई आर्टिकल है उसको आप डाल सकते हो। कस्टम लिंक्स अगर आप कोई लिंक बनाकर चाहते हो ऐड करना तो भी ऐड कर सकते हो। कैटेगरीज से काफ़ी ईजी होता है, तो यहाँ पे व्यू ऑल पे क्लिक करना है, मैं इनको मेन्यू में ऐड कर देता हूँ। ठीक है, तो ऐड टू मेन्यू मैंने कर दिया और यहाँ पर सेव मेन्यू पे मैंने क्लिक कर दिया। अब अपन साइट को ओपन करते हैं तो आपको कुछ दिखेगा। यहाँ पर एक सेकंड कस्टमाइज करना पड़ेगा। तो यहाँ पर जो मेन्यू वाले में जाते हैं कस्टमाइज में, आ, जो यहाँ पर लोकेशन मेन्यू लोकेशन है, प्राइमरी मेन्यू पे क्लिक करना पड़ेगा तो यहाँ पर दिखना स्टार्ट हो जाएगा, देख सकते हैं। अब इसको पब्लिश पे क्लिक कर देना है तो अब ये चेंजेस यहाँ पर आपको दिख जाएगा। ठीक है, तो अभी इनके अंदर कोई आर्टिकल नहीं है तो इसको यहाँ पर ही क्लिक कर देते हैं। और यहाँ पर आपने देखा प्राइमरी लोकेशन, एक होता है सेकेंडरी लोकेशन जहाँ पर आप अपने प्राइवेसी पेज अबाउट अस को लिख सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं कि एक कैसे blog हमने तैयार कर लिया, कैसे हमने एक साइट अपनी रेडी कर ली खुद का। मुश्किल से 20-25 मिनट लगे होंगे, वो तो मुझे एक्सप्लेन करने के लिए इतना टाइम लग गया, वरना आप 10 मिनट के अंदर ही बना लोगे अपनी साइट। ठीक है, अब इसके बाद क्या करना है, चलो हमने ब्लॉग पोस्ट भी लिखना हमने चालू कर दिया, सोशल मीडिया पेजेस बना लिया, इतनी सारी चीजें कर लिया, अब इसके बाद क्या करना है बताता हूं, सब्र करो थोड़ा। तो अब इसके बाद आपको एनालिटिक्स का पेज बनाना है, गूगल एनालिटिक्स। ठीक है, गूगल एनालिटिक्स पे आप जाइए और आपका जो भी गूगल आईडी है, जीमेल है, उसके साथ आपको साइन इन करना है। गूगल एनालिटिक्स क्यों डालना है? गूगल एनालिटिक्स इसलिए डालना है कि आपके साइट पे कितने लोग आ रहे हैं, कौन आ रहा है, क्या कर रहा है, कितनी देर टाइम स्पेंड कर रहा है, ये सारी चीजें पता लगाने के लिए। सेटअप फॉर फ्री बिल्कुल सही है। यहाँ पर आप अपना जो अकाउंट का नाम डाल सकते हैं, तो मैं Satish K videos में रख देता हूँ। ठीक है, और यहाँ पर नेक्स्ट करना है, क्या है तो website है तो वेब पे क्लिक करना है। नेक्स्ट, आपका जो website है उसका नाम डाल देना है, Satish K videos. Website का क्या नाम है तो Satish K videos dot in. ठीक है, इंडस्ट्री क्या रहेगी तो मैं सेटअप करना बिल्कुल आसान है, तो मैं इसको थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ ताकि टाइम हमारा कम हो जाए। यहाँ पर इंडिया कर देना है और यहाँ पर जो इनका टर्म्स एंड पॉलिसी है वो एक्सेप्ट करना पड़ेगा, इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है अपने पास। ठीक है, अब हमारा एनालिटिक्स पे भी अकाउंट बन चुका है। अब यहाँ पर एडजस्ट सर्च कंसोल दिखा रहा है। अब सर्च कंसोल क्या होता है, जो इसके बाद जो अगला स्टेप है आपको सर्च कंसोल पर भी आपको अकाउंट बनाना है। तो सर्च कंसोल, आप गूगल में सर्च करिए, ठीक है, जिसको गूगल वेब मास्टर भी बोलते हैं। तो यहाँ पर सबसे ऊपर का जो है उसको क्लिक करिए और स्टार्ट नाउ. अभी यहाँ पर आपको ऐड प्रॉपर्टी करना है, ठीक है। तो यहाँ पर डोमेन आप डाल देना Satish K videos dot in, ठीक है, कंटिन्यू। अब वेरिफिकेशन करना पड़ेगा आपको। यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है instruction for any DNS provider, यहाँ पे क्लिक करते हैं। इसमें देखते हैं गो डैडी से डोमेन खरीदा हुआ था तो गो डैडी से बड़ा ईजी है। तो यहाँ पर स्टार्ट वेरिफिकेशन पे क्लिक करते हैं। अब ये गो डैडी पे रिडायरेक्ट होगा जिस भी अकाउंट से आपने लिया है। तो अब इसको कनेक्ट करना है, ठीक है। अब यहाँ पर देख सकते हैं वेरीफाई हो चुका है। इसमें वेरीफाई करने की वजह से क्या होता है, हमारी इंडेक्सिंग चालू हो जाती है, यानी जो भी हमारा blog पोस्ट होता है गूगल सर्च में दिखना चालू हो जाता है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो गूगल सर्च कंसोल को भूलना नहीं है। तो जैसा कि स्टार्टिंग में ही मैंने बोला था कि जितना भी टॉपिक्स आपने सोचा होगा, जितने भी टॉपिक्स जैसे 30 से 40 टॉपिक्स आपको लिखने हैं, तो उन टॉपिक्स पर आप एक एक दिन में आप लिखते जाइए, ठीक है, और उसको शेयर करते जाइए। मोस्ट पॉसिबल जहां तक आप शेयर कर सकते हैं करिए। और ट्रैफिक के लिए आप कोरा डॉट कॉम पर भी आप अपना प्रोफाइल बना सकते हैं, वहाँ पर आंसर्स करके वहाँ पर आप चाहें तो लिंक कर सकते हैं अपने blog पोस्ट को और वहाँ से भी ट्रैफिक आप ले सकते हैं। इंस्टाग्राम, फेसबुक, फेसबुक ग्रुप्स, हर जगह पे आप शेयर कर सकते हैं अपने आर्टिकल्स को, और ऐसे आर्टिकल्स बनाइए जो लोगों के लिए यूजफुल हो, लोगों को कुछ ना कुछ वैल्यू दे। चलिए यहाँ तक हो गया। आप इसके बाद आपको क्या करना है, इसके बाद आपको blogging के बारे में जानकारियाँ लेनी है, प्रोफेशनल ब्लॉगर्स का आप ब्लॉग्स पढ़ा करिए, तो आपको वहाँ से blogging के बारे में जब जानकारियाँ मिलेंगी आपको उसको इम्प्लीमेंट करना है, ठीक है। और जब भी आप आर्टिकल्स लिख रहे हैं, जब आपको आपके blog पे 10-15 आर्टिकल्स हो जाते हैं तो एक दूसरे आर्टिकल को इंटरलिंक करिए। यानी कि अगर आप कोई आर्टिकल लिख रहे हो और आर्टिकल में कोई ऐसा शब्द आया या फिर कोई ऐसा वाक्य आया जिसके बारे में आपने ऑलरेडी कोई आर्टिकल लिखा हुआ है, तो ऐसे सिचुएशन में क्या करना है, उस आर्टिकल का लिंक उस वाक्य में या फिर उस वर्ड के ऊपर लिंक कर देना है, तो एक दूसरे से वो पोस्ट इंटरलिंक हो जाता है। इससे फ़ायदा मिलता है कि आपकी बाउंस रेट कम होती है, प्लस रैंकिंग में भी इंप्रूव होती है और यूजर एक्सपीरियंस भी अच्छा होता है। अब blog पोस्ट को एक अच्छा एंगेजिंग पोस्ट बनाने के लिए आप उसमें वीडियो का इस्तेमाल कर सकते हैं, फोटो का इस्तेमाल कर सकते हैं, इन्फोग्राफिक्स का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। जब आपके blog पोस्ट पे 30 से 40 आर्टिकल हो जाएं और उस पे अच्छा खासा ऑर्गेनिक ट्रैफिक आने लगे, तो उसके बाद आप गूगल एडसेंस के लिए अप्लाई कर सकते हैं। गूगल एडसेंस के लिए अप्लाई करने के लिए आपको सिंपली गूगल एडसेंस पे जाना है, वहाँ पर अप्लाई करना है, अपने website का लिंक डालना है और कुछ दिनों के बाद गूगल आपको बताएगा कि आपका blog एलिजिबल है कि नहीं है। अगर आपको गूगल एडसेंस का अप्रूवल नहीं मिल रहा है तो गूगल क्या करेगा, आपको कुछ गाइडलाइंस भेजेगा कि आप इस तरह से करिए, इसके बाद आप फिर से वापस अप्लाई करिए, तो आपको उस तरह से करना पड़ेगा। दोस्तों blogging में कुछ भी अगर आपका फंस रहा है, कोई भी कहीं पे भी प्रॉब्लम हो रहा है, आप नीचे कमेंट कर सकते हैं या फिर डायरेक्टली मुझे इंस्टाग्राम पे आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, वहाँ पर मैं आपके क्वेरीज को सॉल्व करने की कोशिश करूँगा। और दोस्तों जो लोग भी blog का टॉपिक सेलेक्ट करने में उनको तकलीफ हो रही है, उनको कीवर्ड्स नहीं मिल पा रहे हैं, तो मैं आप लोगों को यहाँ पर कुछ चीज़ें बताना चाहता हूँ। जैसा कि स्टार्टिंग में मैंने बोला था कि आपके लिए एंड में एक सोल्यूशन है, तो सोल्यूशन ये है कि मैंने एक पीडीएफ बनाया हुआ है जिसमें काफ़ी रिसर्च करके मैंने कुछ कीवर्ड्स निकाले हैं जो लो या फिर मीडियम कंपटीशन के हैं और उनके जो सर्च वॉल्यूम है काफ़ी ज़्यादा हैं। कुछ सौ कीवर्ड्स मैंने ढूंढे हैं और पाँच नीचेस में, तो किसी में 20 कीवर्ड है, किसी में 25 है, किसी में 15 है। तो अगर आप उसको लेना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं नीचे डाल दूंगा। और गाइस मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ये जो पीडीएफ आपको मिलेगा ये पेड है, इसका कुछ प्राइस है टू फोर्टी नाइन रुपीज़। और ये पेड मैं इसलिए रख रहा हूँ कि इस पर मैंने रिसर्च किया है, काफ़ी टाइम से मैंने ढूंढा है और ढूंढने के बाद मैं वो चीज़ें रिवील कर रहा हूँ, जल्दी कोई रिवील नहीं करता है। और अगर आपको मैं फ्री में दे देता तो इसकी वैल्यू नहीं होती, इसकी कदर नहीं होती। वैसे भी ये जो पूरा tutorial है मैं फ्री में ही आप लोगों के सामने लेके आ रहा हूँ। बस मैं इसका चार्ज कर रहा हूँ कि मैंने रिसर्च करा है और मैं चाहता हूँ कि जो भी आप करें सीरियसली करें। इसीलिए आप जब थोड़ा सा पे करेंगे तो आपको एहसास होगा कि आपने पे किया है, आप उस पर थोड़ा सा एफर्ट्स ज़्यादा डालेंगे। जो लोग भी इच्छुक हैं उसको ले सकते हैं, नीचे मैं इसका लिंक डाल दूंगा। और ज़बरदस्ती बिल्कुल नहीं है, अगर आप अपना रिसर्च कर सकते हैं, अगर आप अपना कीवर्ड ढूंढ सकते हैं तो बिल्कुल ढूंढिए। लेकिन जिनको भी ढूंढने में परेशानी हो रही है उनके लिए मैंने 100 कीवर्ड्स मैंने निकाल के रखे हैं, पाँच नीचेस, ठीक है। तो नीचे मैं इसका लिंक डाल दूंगा। बाकी के जो भी डिटेल्स हैं, डोमेन, होस्टिंग, सबका मैं नीचे लिंक डाल दूंगा, आप वहां से जाके step by step follow कर सकते हैं और blog अपना सेटअप कर सकते हैं। तो कोई भी अगर आपको प्रॉब्लम होती है तो ज़रूर से मुझे बताइए, मैं ज़रूर से मदद करूंगा। और blogging से रिलेटेड और भी वीडियोस लाता रहूंगा और भी ब्लॉगर्स को मैं अपने चैनल पे फीचर करूंगा जो ऑलरेडी blogging में काफ़ी अच्छा कर रहे हैं, ताकि आप लोगों को मोटिवेशन भी मिलता रहेगा और अंदर के कुछ सीक्रेट्स भी आपको जानने को मिलेंगे। इस चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं यहाँ पर ऐसे ही वीडियोस लाता रहता हूँ। तो उम्मीद करता हूँ कि मैंने blogging सेटअप का पूरा आप लोगों को समझा दिया, फंडा क्या है, कैसे करना है, आप कर लोगे। जो भी दिक्कतें आ रही हैं दिल खोल के आप कमेंट कर सकते हैं। और इस वीडियो को लाइक जरूर करना, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा टाइम लगा है इस वीडियो को बनाने में, तो इस एफर्ट्स को थोड़ा सा आप अप्रिशिएट करें तो मुझे भी बहुत अच्छा लगेगा। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी और इंस्पायरिंग वीडियो में। तब तक के लिए आप जहाँ भी रहो मचाते रहो।